इस समय हमारे सारे गुलदाउदी के पौधे जितने भी लगे हुए थे तो उनमें से कुछ पौधों के फूल सूख चुके हैं, कईयों के सही होंगे, जिनके सूख चुके हैं तो उनको हमें अब इस समय क्या करना है और हमें नेक्स्ट ईयर के लिए इसको एज अ मदर प्लांट के रूप में कैसे सेव करना है और हमें ये, ये गमले भी चाहिए ताकि हम समर के लिए हम गमले ना खरीदें, हमारे पैसे बच जाए। तो ये सारा कुछ मैं आज के video में बताऊँगी, पूरे video में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहिएगा। हेलो फ्रेंड्स, तो देखिए ये मेरे गुलदाउदी के पौधे हैं, कुछ मैं आपको दिखा रही हूँ। तो कैसे मैं ये सारे पौधे, सारे फूल सूख चुके हैं, पौधा तो बिल्कुल सही है, तो इसको मुझे नेक्स्ट ईयर के लिए संभाल के रखना है और मुझे ये गमले भी चाहिए ताकि मुझे अभी समर के जो पौधे लगेंगे ना तो उनके लिए मुझे गमले नहीं खरीदने पड़े, मेरे पैसे बच जाएँ। तो ये पैसे बचाने की बहुत ज़रूरत होती है हर गार्डनर्स को। और देखिए सबसे पहले मैं क्या कर रही हूँ, तो मैंने इनकी स्टिक हटा दिए हैं और अब जो रस्सी से बांधा हुआ था ना इनको, तो उन रस्सियों को हटाऊंगी। और फ्रेंड्स video अगर आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, आप लोगों का एक लाइक हमें बहुत मोटिवेशन देता है। और चैनल को सब्सक्राइब किया तो बहुत बहुत धन्यवाद, नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके भी मुझे मोटिवेट करें। तो देखिए मैं सबके रस्सी हटा रही हूँ और अभी कईयों देखिए अब कटिंग कहाँ से करनी है, इसको कटिंग करनी है तो मैं एक इंच या दो इंच छोड़ के भी कटिंग कर सकती हूँ। तो देखिए मैं ना इस हिसाब से कटिंग कर रही हूँ कि मुझे बिल्कुल ये टहनियाँ नहीं चाहिए। तो देखिए आप मैं कैसे कटिंग कर रही हूँ। तो आप अगर इसको ऐसे ही सेम पूरे गमले के सहित भी रख सकते हैं तो लेकिन उससे आपके गमले जो हैं आपको नहीं मिलेंगे। तो मैं, मुझे गमले चाहिए तो मैं इस तरह से देखिए कटिंग कर रही हूँ। इसके नीचे ऑलरेडी काफ़ी सारी नई नई आप देख सकते हो ग्रीन लीफ आ रही है। तो देखिए इसको एक या दो इंच काट, एक दो इंच में हम कटिंग कर सकते हैं या उससे ऊपर भी कटिंग कर सकते हैं, क्योंकि हमें इसकी ब्रांच चाहिए। और अगर बिना ब्रांच के भी आप इसमें जो अलग से रूट निकलते हैं उसको भी निकाल के सेव करके रख सकते हैं। तो देखिए मैं अभी आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगी कि कैसे मैं कटिंग कर रही हूँ। आप इनमें से कोई सा भी कटिंग जिस समय बता रही हूँ उनमें उनके अकॉर्डिंग आप कोई सा भी जो आपको पसंद आएगा आप उस तरह से कर सकते हैं। तो मैंने तीनों की कटिंग आपको करके दिखा दी। मेरे और भी बहुत सारे गमले हैं, तो देखिए इसमें ना मेरे पौधे कुछ ना कुछ निकले। देखिए इनके जो रूट होते हैं ऐसे भी निकाल के आप सेव करके रख सकते हैं अगर आपको कटिंग नहीं चाहिए, पूरा मदर प्लांट नहीं चाहिए। तो देखिए इनके ना साइड साइड से एरियल रूट निकलते रहते हैं, तो ऐसे करके भी आप देखिए निकाल के, देखिए इनमें रूट है ना, तो ऐसे करके भी आप इनको निकाल करके जड़ से अलग-अलग सेपरेट करके किसी भी गमले में ट्रांसफ़र करके रख सकते हैं।
तो जैसी मर्ज़ी। देखिए मैंने तीनों की कटिंग कर लिया और इनको ये जो मेरे हाथ में आप देख सकते हैं ये है आलू भुजिया की नमकीन की पैकेट। तो इसको मैं क्या करूँगी आप देखते रहिए। इसको मैं उलट के पहले उलट दे रही हूँ, नहीं भी उलटते हैं तो भी चलेगा, लेकिन इसका अंदर का जो पोर्शन होता है ना वो थोड़ा सुंदर लगता है देखने में। तो इसको आप समझ गए होंगे मैं क्या कर रही हूँ। इसका मैं बना रही हूँ ग्रो बैग, बहुत मजबूत होता है। तो मैं जो ये प्लांट्स जितने भी हैं इनको सब मैं इसमें ट्रांसफ़र करूँगी। आपको मैंने मेरा आपने पहले का video भी देखा होगा, नहीं देखा होगा तो प्लीज़ देख लीजिएगा, जो न्यू है मैंने उसमें भी दिखाया था कि कैसे गुलदाउदी के पौधों को हम कहाँ सेव करें। तो देखिए ये और ये भी है आटे का कट्टा, आटे का जो बोरी होता है, थैली, कुछ भी ले सकते हैं आप। तो देखिए इसको भी मैंने पलट दिया है और काट के भी ले सकते हैं आप, इनको कटिंग करके भी कर सकते हैं, जैसी मर्ज़ी। तो मैं देख रही हूँ अपनी सुविधा के हिसाब से ये कैसे करूँ। इसको फोल्ड भी ऐसे फोल्ड भी कर सकते हैं। और इसकी जो तन्नी है ना, ये तन्नी मैं काट रही हूँ। तो आप लोगों को मैं बस एक जरिया बता रही हूँ कि ऐसे कर सकते हैं, बाकी आप अपने हिसाब से, अपने समझ से, अपने अकॉर्डिंग, अपनी सुविधा के अनुसार जैसे भी कर सकते हैं। आप डायरेक्ट गमलों में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन मैं सोचती हूँ कि मेरे जो ये गमले हैं ना, मुझे मिल जाएं, क्योंकि गार्डनर्स को तो प्लांट्स की कमी होती रहती है और गमलों की कमी होती रहती है। तो देखिए इसमें भी मेरे एक टमाटर का पौधा है, उसको मैं निकाल के दूसरे किसी में शिफ्ट कर दूंगा। तो इसलिए मुझे कुछ ना कुछ पौधे मिलते रहते हैं, तो गमलों की ज़रूरत बहुत पड़ती है। तो देखिए इसको मैं हटा दूंगी, मारूंगी नहीं। किसी भी ऐसे पौधे जो निकल जाते हैं ना, उनको मारिए मत, उनको संभाल के सेव करके रख दीजिए। तो देखिए इसको मैं ऐसे आराम से इजीली निकाल रही हूँ। और एक और बात है, जब भी ऐसे ट्रांसफ़र करना है आपको, इनको रूट से निकालना है तो एक दिन या दो दिन पहले पानी नहीं देना है। तो मैंने इसको दो दिन से पानी नहीं दिया था, तो देख सकते हैं कितने इजीली से निकल गया और बहुत सॉफ्ट तरीके से देख सकते हैं इसकी मिट्टी आराम से निकल रहे हैं। तो मैं आपको इस एक गमले की आराम से निकाल के दिखाऊंगी और बाकी की स्पीड करके, क्योंकि video की लेंथ लंबी हो जाती है, इसलिए उसके अकॉर्डिंग ही मैं आपको दिखाऊंगी। देखिए इसका सारा रूट मैंने मिट्टी झाड़ दिया है, रूट निकाल दिया है। तो इसको मैं इस पॉली ग्रो बैग में ट्रांसफ़र करूँगी। तो वेल ड्रेन सॉइल होने का एक यही रीज़न होता है फ्रेंड्स। देखिए ऐसे करके भी आप निकाल के मिट्टी से, गमले से निकालने के बाद भी अलग-अलग सेपरेट करके भी रख सकते हैं, क्योंकि हमें मदर प्लांट संभाल के रखना है ताकि हमें आने वाले सीज़न जो नेक्स्ट ईयर होगा उसमें हमें पौधा मिल जाए, हमें ख़रीदने की ज़रूरत ना पड़े। तो ये थोड़ा सा अंदर जा रहा है, इसको कट करके भी कर सकती हूँ, लेकिन नहीं, मैं मिट्टी डाल दे रही हूँ ताकि ऊंचा हो जाए, क्योंकि बाद में ना पौधे की ग्रोथ बढ़ेगी।
इनको संभाल के रखना है, इनको ऐसे जगह, क्योंकि अभी मई जून की गर्मी जो होती है ना उसमें संभाल के थोड़ा शेडी प्लेस में रखना है, जो कि बिल्कुल कड़क धूप ना पड़े। और इनमें भी बीज इसमें खाद पानी देते रहना। कई लोग नहीं देते हैं कि अभी हमें फूल नहीं मिल रहा तो हम खाद पानी नहीं देंगे, लेकिन नहीं, इनको संभाल के रखना है ना, तो इनको भी हमें सेवा पानी करना चाहिए। तो देखिए इस तरह से ये मिट्टी का गमला है, तो इसको भी मैं साइड साइड से ढीली कर रही हूँ मिट्टी इसकी, और आराम से करना क्योंकि मिट्टी का गमला है, ज़्यादा इसको प्रेशर देंगे तो टूट सकता है, चाहे प्लास्टिक का भी गमला कोई भी हो, प्रेशर नहीं देना है। देखिए ये भी कितना आराम से निकल गया, देख सकते हैं। और वेल देख लिए इस, इसके ना सारे रूट बॉन्ड हो गए, क्योंकि जो मिट्टी का गमला है नीचे से नैरो है, पतला है, तो रूट को ना फैलने के लिए जगह नहीं मिलता है, तो इस तरह से रूट बॉन्ड हो जाता है और रूट बॉन्ड होने से पौधे की ग्रोथ रुक जाती है। तो ये तो अभी सीज़न ख़त्म हो गया तो रूट बॉन्ड हो गया, तो अभी इसका यही काम करना है कि हटाना है। तो देखिए इस तरह से वेल ड्रेन होने का यही नतीजा होता है फ्रेंड्स कि ईजीली निकल जाते हैं। जिसमें रेत वगैरह मिला होता है ना जिस मिट्टी में, तो उस उसको कहते हैं वेल ड्रेन सॉइल। तो इस चक्कर में सारे पौधे हमारे आराम से भी निकल रहे हैं। अब इनको मैं ना इसमें रखूँगी। इसको मैंने बड़ा इसलिए लिया है कि इसमें और तीन चार जितने भी कट पौधे हैं वो सारे ही इसमें मैं संभाल के रख दूँगी। और एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि जितने भी आपके पौधे अलग-अलग कलर के हैं उनमें आप किसी भी स्टिक से, प्लास्टिक के किसी भी चीज़ से नाम लिख करके, कलर लिख करके रख दीजिए कि कौन सा कलर है। मेरे ये तीनों ही चारों जो मैं अभी ट्रांसफ़र करूँगी तो सारे सेम कलर के, येलो कलर के हैं, मेरे पुराने हैं, ये देसी गुड़हल के पौधे हैं। तो मैं इनको नाम नहीं लिख रही हूँ, मुझे याद रहेंगे कि ये येलो है। जब बाकी दूसरे कलर का चेंज करूँगी तो उनमें नाम लिख दूँगी। तो देखिए ये चौड़ा था तो इसका रूट बॉन्ड कहीं नहीं था, ये बड़ा गमला है तो इसको भी मैं आराम से निकाल रही हूँ। हाँ, किसी भी जड़ को हार्म नहीं होना चाहिए, मैं आराम आराम से निकाल रही हूँ। आपको स्पीड लग रहा है इसलिए लग रहा होगा कि बहुत फास्ट कर रही हूँ। एक और गमला ले आई फ्रेंड्स मैं, इसका भी सारा फूल सूख चुका है तो इसको भी मैं ट्रांसफ़र करूँगी, क्योंकि मेरे पास जो वो पॉलीथीन का ग्रो बैग बनाया ना उसमें स्पेस है, तो मैं इसको भी कर, मेरे पास बहुत सारे पौधे हैं तो मैं सारा नहीं करूँगी। अभी शाम का समय हो चुका है, आप देख रहे हो धुंधला हो गया मौसम, थोड़ा सा अंधेरा अंधेरापन आ चुका है। तो इस तरह से देखिए ऐसे करके भी आप निकाल करके, मैंने आपको पहले एक और गमले में दिखाया था, देखिए ऐसे करके भी आप निकाल के अलग-अलग करके सेपरेट करके रख सकते हैं। अगर आप पूरा जो गमले में लगा हुआ पौधा अगर पूरा नहीं रखना चाहते हैं तो ऐसे करके सबके अलग-अलग रूट निकाल करके भी संभाल के रख सकते हैं, क्योंकि अभी ये बारिश का मौसम होगा, धीरे-धीरे इनकी भी ग्रोथ बढ़ेगी, फिर हमें हम इनको कटिंग करके फिर दोबारा नेक्स्ट ईयर के लिए भी लगा सकते हैं, और ऐसे करके भी जो सेपरेट किया हुआ है ये भी हम लगा सकते हैं। ये एज अ मदर प्लांट का काम करेगा।
तो देखिए मेरे सारे पौधे इसमें आ चुके हैं। तो मेरे लिए गमलों की भी बचत हो गई। अगर चार गमलों में मुझे ट्रांसफ़र करना पड़ता है तो इस तरह से एक ही में मेरा ये काम चल गया। और ये बहुत मजबूत भी होते हैं, ख़राब नहीं होते। और देखिए सबसे इम्पोर्टेंट काम क्या है इसके बाद में, ये है नीम ऑयल। और नीम ऑयल का मैं स्प्रे करूँगी इसमें। देखिए ये इस जग से दो जग पानी मैंने इस बाल्टी में ले लिया है। और मिलीबग को मारना बहुत ज़रूरी, जो काले काले कीड़े हो जाते हैं ना फ्रेंड्स, तो वो इस समय इस इस समय भी हमें इसका स्प्रे करना ज़रूरी है। तो देखिए मैंने एक चम्मच के लगभग ले लिया है और इसमें मिला करके मैं स्प्रे करूँगी। तो इसलिए मैं आपको ये वाला पार्ट बोलूँगी, बिल्कुल स्किप मत करिए, इसको बिल्कुल बारीकी से देखिए, ध्यान से देखिए, क्योंकि अभी ये कीड़े अगर इस समय मैंने काम किया तो छिटक के इधर उधर दूसरे पौधों में भी लग जाएंगे। तो मैं क्या करूँगी, सब में स्प्रे करूँगी, जितने भी नियर बाय के पौधे हैं, गमले हैं, सब में स्प्रे करूँगी ताकि जो भी इसके कीड़े इधर उधर छिटक करके दूसरे पौधों को अटैक ना करें। और इस समय वाजिब है, इन पौधों में बहुत तेज़ी से फैलता है ये फ्रेंड्स, ये वाला काले काले कीड़े। मैंने तो नीम ऑयल लिया है, मैंने पहले नुवान का इंसेक्टिसाइड से भी करती थी, आप जिस मर्जी से कर सकते हैं, हल्दी का स्प्रे भी कर सकते हैं, आप दूसरी किसी भी ब्रांड की कंपनी का आप लेके आप कर सकते हैं इसको। तो ये ऑर्गेनिक है नीम ऑयल, इसलिए मैं कर रही हूँ। इनमें भी डाल दूँगी ताकि इनमें भी जो भी कीड़े वगैरह हैं वो मर जाएंगे। और इनमें पानी अभी नहीं डालूँगी मैं, एक दिन के बाद ही पानी डालूँगी। तो इसके जितने भी कटिंग है इनमें भी मैं डाल दूँगी और इनका भी क्या करना है वो बताऊँगी मैं, आप मेरे नेक्स्ट video में ज़रूर देखिएगा। देखिए इस तरह से फ्रेंड्स काले काले जो कीड़े देख रहे हैं आप, इस तरह से हर पत्तों में मिल जाएंगे आपको इस समय। तो आप ये काम ज़रूर करिएगा अपने पौधों में। अगर सूख चुके हैं आपके पौधे तो उनको हटा दीजिए। अगर हटा दिया है तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों ने ये काम कर दिया है, और कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स कैसा लगा आपको video. यहाँ तक देखा है तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको।